भागलपुर के विश्वविद्यालय थाना क्षेत्र के आसानंदपुर में एक दर्दनाक हादसे में एक इंजीनियर की मौत हो गई। मृतक की पहचान आसानंदपुर निवासी बयालीस वर्षीय मोहम्मद राशिद के रूप में हुई है। दरअसल यह घटना उनके नए मकान की छत पर पानी डालते समय घटी। जानकारी के अनुसार पहली मंजिल पर काम करते हुए उनका पैर फिसल गया, जिसके बाद घायल अवस्था में साथी मजदूरों ने उन्हें शहर के एक निजी अस्पताल पहुंचाया, लेकिन डॉक्टरों ने उन्हें मृत घोषित कर दिया। वहीं घटना के बाद से मृतक के परिजन सदमे में हैं और सार्वजनिक रूप से कोई प्रतिक्रिया देने से बच रहे हैं। वहीं इस दौरान पत्रकारों और परिजनों के बीच कहासुनी की स्थिति भी उत्पन्न हुई। फिलहाल पुलिस ने मौके पर पहुंचकर छानबीन शुरू कर दी है और सबको अपने कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। वहीं पुलिस हादसे के कारणों का पता लगाने में जुट गई है।
जी, वहाँ पर घटना यही हुआ सर कि हम लोग पीछे मचान खोल रहे थे और सर जी छत पर से गिरे।
कैसे क्या घटना हुआ? हाँ हाँ,
सर जी सब छत पर से गिरे तो इम्तियाजुल रहमान का उसको उठा करके ले गए हम।
क्या कर रहे थे वो?
वहाँ पर मचान खोल रहे थे, वो पानी दे रहे थे सर जी, पानी दे रहे थे।
पानी दे रहे थे। उन्हीं का मकान हुआ।
जी जी, मुन्नू भाई का ही मकान बन रहा था।
मुन्नू जी नाम है।
जी जी,
क्या करते थे?
इंजीनियर साहब है जी।
इंजीनियर मट्टी।
उसको उठा के हम लोग ले गए वहाँ इमराना डॉक्टर के यहाँ, इम्तियाजुल रहमान के यहाँ।
हाँ हाँ, वहाँ बोले कि नहीं।
बस वहाँ मैंने कि घोषित कर दिया।
कब हुआ घटना?
ये आज हुआ जी, नौ बजे हुआ।
अभी थोड़ा नौ बजे।
आबिद रजा साहब जो है बहुत ही अच्छे और एक नेक इंसान थे। बहुत कम उम्र में इनकी मृत्यु हो गई। हमको जैसे पता चला कि रजा साहब जो है सवेरे छत पर से जो है वो गिर गए हैं, तो हम यहाँ आए। आज का दिन तो हम लोगों के लिए बहुत ही मर्माहत का दिन है। इनका एक लाख बहुत अच्छा था, हमेशा हम लोगों को सहयोग करते रहता था, सामाजिक कार्य में भी उनका बहुत बड़ा योगदान रहता था।
क्या काम करते थे?
ये इंजीनियर थे इरिगेशन विभाग में, नौगछिया में पोस्टेड थे इनका, और बहुत ही अच्छे व्यक्ति थे।
नौगछिया ने।
और मैं समझता हूँ कि ईश्वर इनके साथ बहुत बड़ा ये किया, इतनी कम उम्र में जो है ये व्यक्ति जो सामाजिक कार्य में भी रहते थे, इनको ये नहीं रहे तो ये समाज के लिए और हमारे लिए भी बहुत ही दुखद बात।
भागलपुर जिले के पीरपैती थाना क्षेत्र के अठनिया दियारा में गुरुवार देर रात एक दर्दनाक हादसे में एक ही परिवार के तीन लोगों की जान चली गई। इस घटना में महिला और उसके दो बच्चों की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि परिवार का मुखिया गंभीर रूप से घायल हो गया। घटना को लेकर बताया जा रहा है कि गौतम यादव अपनी पत्नी वर्षा देवी, बेटे आयुष और बेटी ज्योति कुमारी के साथ घर में सो रहे थे। इसी दौरान अचानक घर में आग लग गई। आग इतनी तेजी से फैली कि परिवार के सदस्यों को बाहर निकलने का मौका भी नहीं मिल पाया। वहीं घटना के दौरान बिजली नहीं थी और माना जा रहा है कि आग मोमबत्ती से लगी हो सकती है। वहीं घटना की जानकारी मिलते ही पीरपैती थाना अध्यक्ष नीरज कुमार और दमकल की टीम मौके पर पहुंची, जिसके बाद दमकल कर्मियों और स्थानीय लोगों की मदद से आग पर काबू पाया गया, लेकिन तब तक तीनों की मौत हो चुकी थी। वहीं गंभीर रूप से घायल गौतम यादव का इलाज स्थानीय अस्पताल में चल रहा है। थानाध्यक्ष नीरज कुमार ने बताया कि तीनों शवों को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया है। उन्होंने कहा कि आग लगने के सही कारणों की जांच की जा रही है। इस घटना ने पूरे इलाके को गहरे शोक और चिंता में डाल दिया है। ग्रामीणों ने बताया कि आग लगने के समय बिजली नहीं थी, जिससे बचाव कार्य में भी काफी दिक्कतें हुई। प्रशासन मामले की जांच कर रहा है और यह सुनिश्चित करने का प्रयास कर रहा है कि ऐसी घटना भविष्य में नहीं हो।
पूर्व जिला पार्षद पीरपैती और राजद प्रखंड अध्यक्ष उत्तरी।
क्या कुछ घटना हुई है?
हमको तो सुबह पता चला कि वहाँ जो है तीन आदमी जल के, और फेसबुक पर भी देखे कि पूरी तरह से तीन आदमी जल के राख हो गया है। उसी में क्रम में हम आए, नाम पता इनके बारे में हम जानते भी थे, तो मिलने आए उस परिवार से।
क्या कुछ कहना चाहिए कि इस प्रकार की निंदनीय घटना हुई है?
ये तो बहुत दुखद घटना है, इसके बारे में कुछ और नहीं बोल सकते हैं। इतना दुखद घटना एक परिवार के साथ पूरा चला गया। एक बच्चा को जरा सा भी चोट लगता है तो माँ बाप कितना परेशान रहते
अच्छा, वो जो व्यक्ति बचे हुए हैं वो कहाँ अभी मायागंज में भर्ती है?
हैं। पोस्टमार्टम के लिए गया हुआ।
मैंने वो जो एक व्यक्ति बचे हुए हैं bhagalpur में, उनकी क्या स्थिति है?
उसका पैर जला हुआ है।
जी।
एक के गो बच वो लड़की और लड़का का पिता है गीतेश।
डी एस पी साहब आए हुए थे और थाना के।
थाना प्रभारी गौतम सब आए थे, वहाँ से ठीक सहयोग मिले।
अच्छा अच्छा।
हाँ,
इसलिए बिजली पिछले चौबीस घंटे से नहीं है। लोग मोमबत्ती से ही अपना काम चला रहे थे और वो मोमबत्ती किसी कारणवश गिर गया, घर में एक कपड़ा बदला, फिर करते करते झोपड़ी पकड़ लिया और फिर तीन
तीन लोग मरे हैं जिसमें एक
श्री स्वामी का बेटा है, एक बेटी है और उसकी पत्नी है।
आठ साल का बच्चा प्रत्यूष ज्योति, नहीं सॉरी दस साल का प्रत्यूष, आठ साल की ज्योति,
आठ साल, हाँ, ज्योति प्रत्युष की बेटी ज्योति और उसकी पत्नी छब्बीस वर्ष वर्षा
छब्बीस वर्षा और जितेश उर्फ गौतम पैर जला है।
गौतम, ये इसका पैर जला है, इसको किस तरह ग्रामीणों ने बचा लिया है, बहुत मुश्किल से बचा।
अच्छा, बुजुर्ग पिता भी?
नहीं, बुजुर्ग पिताजी वो पीरपैती में थे उस समय, माँ भी कहीं दूसरे भाई के घर पर बैठी हुई थी, सोई हुई थी, उस समय वहाँ पर नहीं था।
अच्छा, माने वो लोग कोई माने घायल वगैरह नहीं है कुछ?
नहीं।
bhagalpur के प्रतिष्ठित नवयुग विद्यालय ने अपने अस्सीवें वर्ष में प्रवेश को ऐतिहासिक उपलब्धि के रूप में मनाने की घोषणा की है। इस मौके पर तेईस दिसंबर को विद्यालय द्वारा एक भव्य वार्षिक महोत्सव आयोजित किया जाएगा। शुक्रवार को आयोजित प्रेस वार्ता में विद्यालय प्रशासन ने इस कार्यक्रम के बारे में विस्तार से जानकारी दी। प्रेस कॉन्फ्रेंस में नवयुग विद्यालय की शिक्षिका स्वांतना ने बताया कि महोत्सव केवल विद्यालय की उपलब्धियों को प्रदर्शित नहीं करेगा, बल्कि इसमें सांस्कृतिक कार्यक्रम, प्रदर्शनी और छात्रों द्वारा प्रस्तुत विभिन्न प्रस्तुतियां भी होगी। वहीं विद्यालय प्रबंधन ने यह भी बताया कि इस अवसर पर पूर्व छात्र और शिक्षक विशेष रूप से आमंत्रित किए जाएंगे ताकि वे विद्यालय की गौरवशाली यात्रा का हिस्सा बन सके। वहीं महोत्सव को भव्य और यादगार बनाने के लिए सभी तैयारियां जोरों पर है। दरअसल यह आयोजन विद्यालय की शिक्षा, संस्कृति और समाज में उनके योगदान को और मजबूत करने की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम होगा।
प्रेस कॉन्फ्रेंस का उद्देश्य ये है कि नवयुग विद्यालय, जो कि bhagalpur का सबसे पुराना और प्रेस्टिजियस स्कूल है, नवयुग विद्यालय सेवेंटी नाइन्थ ईयर को कंप्लीट कर चुका है और अस्सीवीं सालगिरह के उपलक्ष्य में एनुअल डे का आयोजन किया जा रहा है, जो कि काफ़ी बड़े लेवल पे है, काफ़ी ग्रैंड इवेंट हो रहा है, जिसकी तैयारियां भी उतनी ही ज़्यादा ग्रैंड है। और बता दूं कि ये इवेंट कल होने वाला है, यानी कि ट्वेंटी थर्ड ऑफ NOVEMBER, जिसकी शुरुआत शाम पाँच बजे से होगी और ये शाम आठ बजे तक चलेगा, जहां पर हमारे चीफ गेस्ट मौजूद होंगे, पूरी मैनेजमेंट टीम होगी, फैकल्टी होगी, गार्जियंस होंगे और बच्चे होंगे। काफ़ी कुछ विशेष है, जहां पर भारत की धरोहर, भारत की सामाजिक, नैतिक और धार्मिक, जैसा कहा जाता है कि इंडिया में यूनिटी इन डाइवर्सिटी है, विविधता में एकता है, इसी की भावना को दर्शाने की कोशिश की जा रही है बच्चों के माध्यम से। कल्चर को एक बार फिर लोगों के सामने, समाज के सामने नवयुग विद्यालय के माध्यम से दर्शाने की कोशिश की जा रही है कि भारत में जो हमारी संस्कृति है, जो हमारी संस्कार है, वो किस प्रकार बहुत अलग है, लेकिन फिर भी हम एक हैं।
सर दर्द, चक्कर आना, गर्दन दर्द, कमर दर्द, लो बैक पेन, स्पॉन्डिलाइटिस, लकवा, पैरालिसिस, गठिया, साइटिका, पोलियो, घुटनों का दर्द, आर्थराइटिस, नसों का सूखना, frozen shoulder, ligament, cartilage, sports injury, spinal cord injury, हाथ पैर सुन्न लगना जैसी अन्य बीमारियों का इलाज करवाए। Doctor Praveen Kumar Jha, physiotherapist, advance neuro diagnostic and physiotherapy centre, Gramin bank के नीचे, हटिया रोड, तिलका मांझी, bhagalpur, बिहार। कॉल करें nine four three one double four double six double zero.
Bhagalpur में बिहार ट्रक ऑनर एसोसिएशन ने एक निजी होटल में प्रेस कॉन्फ्रेंस आयोजित कर ओवरलोड के नाम पर ट्रक मालिकों और चालकों से की जा रही अवैध वसूली का मुद्दा उठाया। इस दौरान उन्होंने बिहार सरकार की नई खनन नीति के संशोधन का स्वागत किया और इनके प्रभावों पर भी चर्चा की। ट्रक ऑनर एसोसिएशन के प्रदेश सचिव भानुशेखर प्रसाद सिंह ने कहा कि लंबे समय से ट्रक मालिक और चालक खनन विभाग और पुलिस की ओर से ओवरलोडिंग के नाम पर हो रही परेशानियों का सामना कर रहे थे। बिहार सरकार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और खनन मंत्री विजय कुमार सिन्हा द्वारा नई खनन नीति में संशोधन कर इसे रोकने का प्रयास किया गया है, जो सराहनीय कदम है। वहीं जिला अध्यक्ष दीप नारायण सिंह दीपक ने भागलपुर के विभिन्न थाना क्षेत्रों में ट्रक चालकों से पुलिस द्वारा अवैध वसूली का मुद्दा उठाया। उन्होंने कहा कि पुलिसकर्मी अवैध बालू लोड करने वाले ट्रक चालकों से वसूली करते हैं। एसोसिएशन ने इसे गंभीर समस्या बताते हुए कहा कि वे इस मामले को भागलपुर के जिलाधिकारी के समक्ष उठाएंगे। एसोसिएशन के पदाधिकारियों ने सरकार से आग्रह किया है कि ओवरलोडिंग और अवैध वसूली को रोकने के लिए सख्त कदम उठाए जाए। साथ ही ट्रक मालिकों और चालकों को निर्बाध परिवहन सुविधा प्रदान की जाए ताकि खनन और परिवहन उद्योग को किसी प्रकार की बाधा न हो। इस मौके पर उमेश प्रसाद शाह, राजा प्रसाद यादव, पंकज सिंह, राकेश कुमार यादव, आलोक और पवन सिंह सहित कई पदाधिकारी और सदस्य मौजूद रहे। एसोसिएशन ने इस मुद्दे पर सख्त कार्रवाई की मांग की है और कहा कि यदि समस्या का समाधान नहीं हुआ तो वे आगे आंदोलन का रास्ता अपनाएंगे।
अठारह तारीख को, इसी महीने में अठारह तारीख को माननीय उप मुख्यमंत्री सह खान खनन मंत्री विजय बाबू से हम लोगों के का समय था और कागज अंडरलोड गाड़ी जो माइनिंग चालान लेके चलती, जो गाड़ियां चलती है, उसके परिचालन में बहुत कठिनाई हो रही थी सरकार के गलत नीतियों के कारण। हम लोगों ने उस बात को उठाया और सरकार ने समझा जब सही बात है, जो ट्रक मालिक ईमानदारी से व्यापार करना चाह रहे हैं, कर रहे हैं, उनके समक्ष बहुत सरकार के तरफ से, पुलिस के तरफ से बहुत कठिनाई है। माइनिंग विभाग के तरफ से के पदाधिकारी प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे थे, जगह जगह वसूली कर रहे थे, एंटी पासिंग हो रहा था। इस इस सब मुद्दे पर हमारी बात हुई और उन्होंने स्वीकार किया जब इसको हम वापस ले लेंगे, पुलिस राज ख़त्म कर देंगे, हम पाँच परसेंट हम आपको जी वी डब्ल्यू का जी वी डब्ल्यू का जो पाँच परसेंट परिवहन मिलता है उसको हम आपको दे देंगे।
बिहार ट्रक ओनर एसोसिएशन जो हमारे प्रदेश अध्यक्ष बैठे हैं, तो बिहार सरकार के खनन विभाग से हम लोग का एक कानून बना था दो हज़ार चौबीस संशोधन एक्ट, उसमें था कि एक गाड़ी पर अगर मतलब कि अंडर लोड में अगर बालू से पानी तीता हुआ है, अगर उस पर ओवरलोड मतलब एक सौ के जी भी हो गया तो आठ लाख रुपया का फाइन किया गया। उसी के विरोध में हम लोग पूरे बिहार में एक चक्का जाम आंदोलन करने की तैयारी किए थे जो तीस तारीख को होने वाला था। तो सरकार ने इस बातों को लेकर एक वार्ता कराया पटना में, आदरणीय विजय सिन्हा मंत्री जी के नेतृत्व में हमारे प्रदेश अध्यक्ष महोदय के साथ हुआ।
तो उसमें सभी दल के लोगों ने एक साथ वार्ता किया। बिहार में जितने भी संगठन थे, तो उस संगठन में यह वार्ता हुआ। उसी के बाद यह तय हुआ कि जो जो हम लोगों ने मांग रखा था उस मांग में कुछ मांगे को माने नहीं माना गया बातचीत से, लेकिन लगभग मांगे में उन्होंने कहा है कि मैं इसको पूरा करा दूंगा, आप चक्का जाम अभी मत करें। इसी आश्वासन को लेकर हम लोग सरकार को इसके लिए धन्यवाद ज्ञापन कर रहे हैं कि आप जो आश्वासन दिए हैं टीवी में, चैनल में, मीडिया में, जो हमारे विजय सिन्हा जी ने बोले हैं, तो उसको मांग आप पूरा करें। उसके तहत हम लोग का दो चार मांग ही मात्र था कि आप ओवरलोड के खिलाफ जितना फाइन करना है कर दें, लेकिन अगर गाड़ी अंडर लोड चल रही है तो फिर आपका पुलिस हमारी गाड़ी को पकड़कर थाना में क्यों लगाता है।
bhagalpur के बैजानी पंचायत स्थित फुलवरिया गांव में आयोजित सात दिवसीय श्रीमद् भागवत कथा ज्ञान महायज्ञ के चौथे दिन भव्य आयोजन हुआ। इस मौके पर भगवान श्री कृष्ण का जन्मोत्सव हर्षोल्लास के साथ मनाया गया और नरसिंह भगवान एवं प्रहलाद की लीलाओं का सुंदर वर्णन किया गया। कथावाचक जगतगुरु श्री अनंताचार्य ने अपने प्रवचनों में धर्म के महत्व और आदर्श जीवन जीने की कला पर चर्चा की। उन्होंने भगवान प्रहलाद और श्री कृष्ण के जीवन से जुड़ी शिक्षाओं पर जोर देते हुए कहा कि धर्म के मार्ग को अपनाकर जीवन को सफल बनाया जा सकता है। वहीं कार्यक्रम के मुख्य अतिथि पूर्व केंद्रीय मंत्री अश्विनी कुमार चौबे ने अपने संबोधन में सनातन धर्म की एकता पर बल दिया। उन्होंने कहा कि एक रहेंगे तो नेक रहेंगे और धर्म के प्रचार प्रसार में सभी के योगदान की आवश्यकता पर जोर दिया। वहीं समाजसेवी प्रशांत विक्रम ने भी आयोजन की सराहना की। कथा में बड़ी संख्या में श्रद्धालु उपस्थित रहे, जिनमें स्थानीय निवासियों के साथ साथ दूर दराज से आए लोग भी शामिल थे। वहीं कार्यक्रम को सफल बनाने में कुश पांडे, सौरभ दुबे, अंकित पांडे, ब्रजेश दुबे, नवनीत पांडे, शैलेश दुबे, सदानंद दुबे सहित सैकड़ों लोगों ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई।